परिक्षित ने भी सोचा कि जरा देखें तो मेरे दादा जी मेरे लिए क्या छोड़के गए है जब परिक्षित गए तो परिक्षित ने देखा खूब सारा धन, संपत्ती, सोना, चांदी, खूब सारी संपत्ती, खूब और उस संपत्ती में, उस सोने, चांदी में खूब सोने का मुकुट को परिक्चित को बड़ा अच्छा लगा मुकुट किसका था जरासंद का जब भीम ने जरासंद को मारा तो जरासंद के बेटे का नाम था सहदेव सहदेव ने भीम से कहा कि ये हमारे पिताजी का मुकुट हमको ले जाने दो ये हमारी धरोहर है पर भीम नहीं माने और जबरन उस मुकुट को छीन के ले आए तो छीना गया मुकुट है जबरजस्ती लिया गया और बैसे भी जरासंद का तो अबगुण भरे थे उस मुकुट में और जब वो मुकुट परिक्षित ने अपने सिर पे लगाया तो उस मुकुट के ऊपर कल युग आकर के बैठ गया अब परिक्षित वो मुकुट लगा करके जंगल गए सिकार खेलने के लिए सुबह से साम हो गई सिकार करते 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 शाम के समय परिक्षित को भूक लगाई प्यास लगाई जब भूक और प्यास से परिक्षत व्याकुल हुए तो परिक्षत ने देखा कि जंगल में ही पास में समीक नाम के रिशी की कुटिया है आश्रम है परिक्षत गए समीक रिशी के आश्रम में लेकिन समय है शाम का और साम का समय सब के लिए किसी पूजा पाट का है कोई ध्यान करता है कोई पूजा करता है कोई रामयन पड़ता है कोई जाप करता है तो जो समी कृशी है वो भी क्या कर रहे हैं ध्यान आखें बंद करके अपने ध्यान में बैटे हैं अब परिक्षित पहुँचे परिक्षित ने देखा देखो तो कि कैसे रिशी है, इसको ये भी नहीं लग रा कि इसके राज्य का राजा आया है, राजा का कोई सम्मान किया जाए, बड़ा आया ढोंग करने बैठा है, समीक रिशी को ढोंगी कहकर के, वहाँ पर एक मरा हुआ तक्छक जाती का शर्प पड़ा था, और वो सर्प परिक्षत ने उठाया और उठाकर के समीक रिशी के गले में डाल दिया, और परिक्षत बापस आ गए, अपने महल में, बापस आये मुकुट उतारा, मुकुट उतारते ही सब बाते आद आ गए कि मैंने ये क्या कर दिया, मुझसे तो बहुत बड़ी गलती हो गई, समीक रिशी के फुत्र सरंगी रिशी पहुचे जंगल में, और सरंगी रिशी ने देखा कि मेरे पिताजी के गले में मरा हुआ सर्प पड़ा है, स्रंगी रिशी समझ गए कि ये किसी ना किसी ने गलत किया है पिताजी के साथ तो स्रंगी रिशी ने अंजली में जल लिया और जल ले करके वहीं से परिक्षित को श्राप दिया उनको पता नहीं है कि ये परिक्षित ने किया है उन्होंने तो श्राब दे दिया कि इतिलंग है तुम्हरे आदम तक्छका सब्त में हनी दंच यतिस्म कुलांगारं चोदितों में तत्रुहं जिस कुलांगार ने कुल के लिए अगनी की तरहे काम करने वाले राजा ने मेरे पिता जी के साथ ये दुर्ब्यवहार किया है उस कुलांगार को मैं ये श्राब देता हूँ कि आज से साथवे दिन इसी तक्छक जाती के नाग के डस्ते ही उस राजा की मरत्यू हो जाएगी और वह राजा मर जाएगा श्राब दिया थोड़े देर के बाद समीक रिशी की समाधी जब खुली उनको पता चला कि मेरे बेटे ने श्राब दे दिया है उनको बुरा लगा कि परिक्षित ऐसा नहीं कर सकते और मानलो परिक्षित ने किया है तो कोई न कोई बात तो नहीं होगी इसलिए श्रंगी रिशी ने अपने एक शिष्य जिसका नाम है कुरुमुक नाम के शिष्य को बुलाया और कहा कि तुम परिक्षित के पास जाओ और परिक्षित को बता के आओ कि श्रंगी रिशी ने मतलब समीक के पुत्र श्रंगी ने आपको श्राप दिया है आप जाईए अपने कल्यान का रास्ता धून लीजिए कुरुमुक नाम के शिष्य जब परिक्षित से मिले तो परिक्षित वैसे भी प्राइस्चत कर रहे थे कि मुझसे गलती हो गई और उसी समय जब पुसिष्य पहुँचा और बताया कि महराज आपको तुश्राप मिल गया है तब परिक्षित ने तुरंट अपने राजा बाले जो बस्त्र है राजचिन उन राजचिन्हों का त्याग कर दिया तुरंट साधारन से वस्त्र पहने अपने पुत्र जनमेजय को गद्धी सौपी और परिक्षित घर से निकल गए गंगा जी की ओर गंगा टट पे पहुँचे